हेलो दोस्तों, yash tv की एक और फ्रेश न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ debt free small cap stocks जो कि FUNDAMENTALLY STRONG है और इनके बिजनेसेस ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉमिसिंग लग रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसे एंड तक ज़रूर देखिए और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आपने मेरा ये वाला FUNDAMENTALLY STRONG STOCKS का वीडियो अभी तक नहीं देखा तो ज़रूर जाकर देखिए, बहुत ही नॉलेजेबल ऐसा वीडियो बना है और इस वीडियो से भी आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग stocks मिल सकते हैं। तो फिर चलिए दोस्तों बिना ज़्यादा समय गवाए बढ़ते हैं हमारे आज के टॉपिक पर जो कि है debt free small cap companies से रिलेटेड। अभी ये स्मॉल कैप कंपनीज क्या है, जो भी कंपनी का मार्केट कैपिटल ये 5000 करोड़ से नीचे होता है उसे हम स्मॉल कैप कंपनी बोलते हैं। तो हमारी लिस्ट में सबसे पहला स्टॉक है सह्याद्री इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ये कंपनी प्राइमरीली बिल्डिंग मटेरियल बनाती है for roofing and other building interior and exterior products. तो कंपनी के 5 मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स ऑपरेट करती है इन महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु एंड आंध्र प्रदेश, जहां बिल्डिंग मटेरियल का मेजर डोमेस्टिक मार्केट ऑपरेट करता है। तो सह्याद्री इंडस्ट्रीज की लीडरशिप पोजीशन को ये स्ट्रांग बना देता है एंड लॉजिस्टिक्स कॉस्ट में भी कंपनी को बेनिफिट मिलता है। इनका डीलर नेटवर्क ये काफ़ी स्ट्रांग है विद ओवर 3000 प्लस डीलर्स जो इनके ऑपरेशंस को स्ट्रांग बना देता है in west and south India. Company में अगर हम लोग प्रमोटर होल्डिंग देखें तो ये 66% के करीब है, जो कि स्टॉक को काफ़ी अट्रैक्टिव बना देता है। स्टॉक का प्राइस टू अर्निंग्स रेशियो देखें तो ये 5.6 पर है एंड इंडस्ट्री पी की अगर हम लोग बात करें तो ये 15.6 पर चल रहा है। तो स्टॉक प्राइस के लिए काफ़ी ज़्यादा हेडरूम बच जाता है ऊपर जाने के लिए। कंपनी का यहाँ पे मार्केट कैपिटल देखें तो ये 294 करोड़ रुपीस पर है और कंपनी की बैलेंस शीट पर कर्जा ये केवल 1.34 करोड़ रुपीस है। 300 करोड़ की लगभग की कंपनी है और कंपनी की बैलेंस शीट पर सिर्फ 1 करोड़ का कर्जा है। और वही अगर हम लोग इनके रिजर्व्स एंड सरप्लस देखें तो ये भी काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है एट 211 करोड़ रुपीस। सो दोस्तों ऑल एंड ऑल ये कंपनी एक बहुत ही अच्छी कंपनी है, स्ट्रॉन्ग प्लेयर है in the roofing sheets business और कंपनी का ब्रांड प्रेजेंस ये रूरल मार्केट में काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो ये इनके लिए एक प्लस पॉइंट हो जाता है और ये स्टॉक को हमें अपनी वॉच लिस्ट में डेफिनेटली ऐड करके रखना चाहिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको अपना न्यू डीमैट अकाउंट ओपन करना है तो एंजल ब्रोकिंग में आप फ्री में अपना न्यू डीमैट ओपन कर सकते हो। ऑनलाइन डॉक्यूमेंट सबमिट करके 5 मिनट में आपका न्यू डीमैट ओपन हो जाएगा। फर्स्ट ईयर फ्री है, फ्री वाला लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पर क्लिक करके दोस्तों आप अपना न्यू डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। हमारी लिस्ट में अगली स्मॉल कैप कंपनी है शारदा मोटर इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ये कंपनी मेनली ऑटोमोबाइल कंपोनेंट्स की मैन्युफैक्चरिंग एंड असेंबली का काम करती है। Mostly exhaust systems and suspensions ये कंपनी बनाती है for the passenger vehicles, commercial, heavy vehicles etcetera etcetera. इसके अलावा ये कंपनी वाइट गुड्स की असेंबलिंग का काम भी करती है for coolers, refrigerators etcetera etcetera.
ऑटोमोबाइल कंपोनेंट्स के बिजनेस में कंपनी का 90% ऑफ रेवेन्यू जो है ये exhaust systems and suspension line से जनरेट होता है from three major clients namely Mahindra and Mahindra, Hyundai and Tata Motors. तो यहाँ रेवेन्यू का कंसंट्रेशन जो है ये थ्री मेजर क्लाइंट से नहीं होना चाहिए था, ऐसा मुझे लगता है। बाकी कंपनी की लिक्विडिटी पोजीशन ये काफ़ी स्ट्रांग है। अभी रिसेंटली कंपनी 25 करोड़ का कैपेक्स करने वाली है, जिसकी फंडिंग ये फुल्ली कैश अक्रूअल बेसिस पर होगी। तो ये कंपनी की मैनेजमेंट जो है ये कम से कम डेट लेना प्रिफर करती है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और दोस्तों ये कंपनी रेगुलरली अपने प्रॉफिट्स को री इन्वेस्ट करती है, तो यहाँ पर रिस्क प्रोफाइल का काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। कंपनी का यहाँ पे हम लोग मार्केट कैपिटल देखें तो ये 1250 करोड़ रुपीस पर है और कंपनी की बैलेंस शीट पर सिर्फ 10 करोड़ का कर्जा है। रिजर्व्स एंड सरप्लस की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे 373 करोड़ रुपीस का हेल्दी सरप्लस मनी है। कंपनी में प्रमोटर होल्डिंग ये 73% के करीब है। और यहाँ पे अगर हम लोग इसका स्टॉक पी रेशो देखें तो स्टॉक पी रेशो ये 23 पर चल रहा है एंड इंडस्ट्री पी रेशो ये 37.8 पर है। तो ये एक अच्छी बात है, स्टॉक के लिए काफ़ी ज़्यादा हेडरूम है। तो यहाँ पर दोस्तों ग्रोथ पॉसिबिलिटीज़ ये काफ़ी ज़्यादा हाई लग रही है। कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल ये 17.2% है, जो कि बहुत अच्छी बात है इतनी छोटी कंपनी के लिए। तो ये स्टॉक को भी आप डेफिनेटली अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रखिए, long term में ये स्टॉक बहुत अच्छा कर सकता है। हमारी लिस्ट में अगली स्मॉल कैप कंपनी है Shri Digvijay cements limited. Digvijay cements ये गुजरात बेस्ड कंपनी है जो प्राइमरीली 50 टाइप्स ऑफ सीमेंट्स की मैन्युफैक्चरिंग एंड सेलिंग करती है। तो ये कंपनी फुल्ली कनेक्टेड ऐसी कंपनी है with roadways, railways, airways and seaways. Digvijay cements इनका अपना प्राइवेट पोर्ट है अपने माल को एक्सपोर्ट करने के लिए। तो कंपनी के प्रमोटर ग्रुप का एक्सपीरियंस ये भी काफ़ी बढ़िया है in domestic and international cement market. Kamal cement ये इनका अपना ब्रांड है जो काफ़ी स्ट्रांग है in the Gujarat region. Company का यहाँ पर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है एट 29.2%, जो कि बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पे दोस्तों इसका स्टॉक पी रेशो ये ऑलमोस्ट सिमिलर है कंपेयर टू इंडस्ट्री पी, तो ये ज़्यादा अंडर वैल्यूड नहीं है, लेकिन स्टॉक ये वैल्यू पिक है। कंपनी का यहाँ पे मार्केट कैपिटल ये 850 करोड़ रुपीस का है और बैलेंस शीट पर अगर हम लोग कर्जा देखें तो ये केवल 0.56 करोड़ रुपीस का है। तो फुल्ली debt FREE ऐसी ये कंपनी है, ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल इनके ऊपर कर्जा है। एंड रिजर्व्स एंड सरप्लस की बात करें तो कंपनी के पास 127 करोड़ रुपीस का सरप्लस मनी पड़ा है। तो 850 करोड़ रुपीस का मार्केट कैपिटल है और केवल 56 लाख रुपीस का कर्जा है, जो कि ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल हो जाता है। सो दोस्तों ये स्टॉक को भी आप अपनी वॉच लिस्ट में रखिए। Second best performing cement sector का स्टॉक है in the last 3 years और ये आगे भी बहुत अच्छा कर सकता है।
ये अपॉर्चुनिटी मिस हो गई तो कोई बात नहीं दोस्तों, आगे ऐसी मैं आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज दूंगा। तो इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और हो सके तो आप मेरे फेसबुक पेज को फॉलो कीजिए, क्योंकि वहीं पर मैं सबसे पहले stocks की इंफॉर्मेशन देता हूं और बाद में यहाँ पर वीडियो अपलोड करता हूं ताकि भाव ना निकल जाए।
हमारी लिस्ट में अगला स्टॉक है ईस्टर इंडस्ट्रीज लिमिटेड। EIL ये अरविंद सिंघानिया ग्रुप की कंपनी है जो basically packaging film, speciality polymers and engineering plastics की मैन्युफैक्चरिंग करती है। कंपनी पैकेजिंग फिल्म्स के बिजनेस से 80% ऑफ रेवेन्यू जनरेट करती है, जो कि बहुत बड़ी बात है। स्पेशलिटी पॉलीमर्स में भी ये अच्छा प्रोग्रेस कर रही है और यहाँ से भी डबल डिजिट रेवेन्यू ये देखने मिल सकता है। कोविड नाइन्टीन के पीरियड में कंपनी ने एक्सपेक्टेशन से काफ़ी बुरा परफॉर्म किया है और यहाँ पे इनकी प्रॉफिटेबिलिटी ये भी काफ़ी ज़्यादा नीचे आती हुई नज़र आ रही है फ्रॉम द ईयर 2019। कंपनी का यहाँ पे हम लोग मार्केट कैपिटल देखें तो ये 976 करोड़ रुपीस पर है। कंपनी के ऊपर केवल 99 करोड़ रुपीस का कर्जा है, जो अराउंड 10% हो जाता है as compare to market capital. And reserves and surplus में कंपनी के पास 421 करोड़ रुपीस का सरप्लस मनी है। सो 2022 तक कंपनी को अराउंड 35 टू 40 करोड़ रुपीस की डेट रीपे करनी है, प्लस उन्होंने कैपेक्स भी प्लान करना है। तो ये करने के लिए कंपनी के पास सफिशिएंट अमाउंट ऑफ कैश है और ये इंटरनल कैश अक्रूवल से भी पॉसिबल है। सो यहाँ पर कोई नया लोन नहीं लेने वाली ये कंपनी टिल 2023, ये मैनेजमेंट ने बताया है। एंड इन कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन ये भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग लग रही है। तो दोस्तों ये स्मॉल कैप स्टॉक को भी आप अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हो और ये स्टॉक मुझे ऐसा लगता है कि short term to medium term में अच्छा कर सकता है। हमारा अगला स्मॉल कैप स्टॉक है कल्याणी स्टील्स लिमिटेड। ये बाबा कल्याणी ग्रुप की कंपनी है जो भारत फोर्ज के चेयरमैन है। भारत फोर्ज ये वर्ल्ड की सेकेंड लार्जेस्ट फोर्जिंग कंपनी है और कल्याणी स्टील ये भी फोर्जिंग के बिजनेस में ही है। तो ये company types of steel products manufacture करती है for automobile sector, railways, oil and gas, bearings, energy sector etcetera etcetera. Company के टॉप 5 OEM मैन्युफैक्चरिंग क्लाइंट्स है जो इनके स्टील प्रोडक्ट्स परचेज करते हैं और कल्याणी ग्रुप की क्रेडिबिलिटी का भी इस कंपनी को फायदा मिलता है। आगे चलकर शॉर्ट टू मीडियम टर्म में स्टील के लिए डिमांड ये बढ़ती नजर आ रही है, supported by automobile sector, pipes manufacturing sector and infra activities में भी एक अच्छा अपटिक हमें देखने मिल सकता है in railways, metro projects as well as in roads and bridge construction projects. तो ये कंपनी की दोस्तों यहाँ पर पांचों उंगलियां घी में लग रही है और कंपनी की लिक्विडिटी पोजीशन ये मोस्ट इंपॉर्टेंटली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। इनके पास 359 करोड़ रुपीस का फ्री कैश एट बैंक पड़ा है, प्लस कंपनी के पास 50 करोड़ रुपीस की वर्थ लिक्विड इन्वेस्टमेंट्स पड़ी है in the form of equity shares and mutual funds. Company का यहाँ पे हम लोग मार्केट कैपिटल देखें तो ये 1350 करोड़ रुपीस पर है और इनकी बैलेंस शीट पर सिर्फ 50 करोड़ का कर्जा है। स्टील बिजनेस ये काफ़ी कैपिटल इंटेंसिव होता है, लेकिन कंपनी यहाँ पे बहुत ही अच्छा मनी मैनेजमेंट कर रही है। रिजर्व्स एंड सरप्लस की बात करें तो ये भी काफ़ी हेल्दी है एट 996 करोड़ रुपीस। कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी काफ़ी अट्रैक्टिव है एट 18.6%। जनरली स्टील बिजनेस में रिटर्न्स ये काफ़ी कम होते हैं, लेकिन ये कंपनी अच्छा रिटर्न मैनेज कर रही है। स्टॉक का प्राइस टू अर्निंग्स रेशियो ये 9.8 पर चल रहा है एंड इंडस्ट्री पी ये 14.8 पर चल रहा है। तो अभी भी स्टॉक का पी रेशियो ये काफ़ी नीचे है और ये इंडस्ट्री पी रेशियो के साथ कैचअप कर सकता है कभी भी। तो ये स्टॉक को भी आप अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रखिए। शॉर्ट टू long term में ये स्टॉक बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकता है। दोस्तों हमारी अगली स्मॉल कैप कंपनी है Anjani Portland Cements Limited. Anjani Cements ये ऑब्वियसली एक सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जो primarily 3 types of cements बनाती है, like OPC, PPC and composite cement CC. OPC यानी ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट से कंपनी 78% रेवेन्यू जनरेट करती है, तो यहाँ पे ये कंपनी बहुत अच्छा कर रही है। बाकी पीपीसी एंड सीसी से ये कंपनी 14 एंड 8% रेवेन्यूज जनरेट कर रही है। तो ये कंपनी अंजनी ब्रांड के अंडर अपना माल बेचती है एंड 1500 से ज़्यादा डीलर्स का इनका एक स्ट्रॉन्ग नेटवर्क है जो पूरे साउथ इंडिया में फैला है पांचों स्टेट्स में। कंपनी का मेजर 70% ऑफ रेवेन्यूज जो है ये आंध्र प्रदेश एंड तेलंगाना से आता है और तेलंगाना में ये कंपनी ने अपना एक थर्मल पावर प्लांट भी सेटअप किया है। अंजनी सीमेंट्स का बिजनेस ये मोस्टली कोल के ऊपर डिपेंडेंट होता है, तो ये कंपनी बहुत बड़े पैमाने पर कोल इंपोर्ट भी करती है एंड डोमेस्टिक मार्केट से भी लेती है। सो कोल प्राइसेस में आने वाले फ्लक्चुएशंस का भी कंपनी के बिजनेस पर काफ़ी फर्क पड़ता है। पिछले 3 सालों में कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस ये काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हुई है और कंपनी के ऊपर long term बोरोइंग्स यानी कर्जा ये बिल्कुल भी नहीं है। हमारी लिस्ट में आखिरी स्मॉल कैप कंपनी है ऑरो लैब्स लिमिटेड। ये company primarily active pharma ingredients वाली कंपनी है। ऑरो लैब्स के बारे में दोस्तों मैं आपको पहले भी एक बार बता चुका हूँ। ऑरो लैब्स ये एंटी डायबिटिक्स की एपीआई में स्पेशलाइजेशन करती है, यानी डायबिटीज़ की दवाइयों में जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं ऐसे ड्रग्स में ये कंपनी डीलिंग करती है। तो इनका 50% ऑफ रेवेन्यू जो है ये एक्सपोर्ट से आता है और ये कंपनी बहुत सारे कंट्रीज में एपीआईज अपने सप्लाई करती है, जैसे कि Egypt, Germany, Singapore, Brazil, Spain etcetera etcetera. आगे चलकर कंपनी ये एक्सपांशन प्रोजेक्ट लाने वाली है अराउंड 12.5 करोड़ रुपीस का और ये पार्टली डेट फंडेड रहेगा, यानी ये कंपनी इसकी फंडिंग के लिए आधी डेट लेगी 6 करोड़ रुपीस की और बाकी के बचे 6 करोड़ रुपीस का कंपनी कैश अक्रूवल में पेमेंट करेगी। तो कंपनी का यहाँ पे हम लोग मार्केट कैपिटल देखें तो ये केवल 52 करोड़ रुपीस का है। कंपनी की बैलेंस शीट पर बिल्कुल भी कर्जा नहीं है, यानी ये फुल्ली debt FREE ऐसी कंपनी है। और कंपनी के रिजर्व्स एंड सरप्लस की हम लोग बात करें तो रिजर्व्स एंड सरप्लस में कंपनी के पास 18 करोड़ रुपीस का सरप्लस मनी पड़ा है। तो कंपनी के आगे चलकर ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स ये काफ़ी स्ट्रांग है। एंटी डायबिटिक्स के लिए वर्ल्ड मार्केट में भी काफ़ी ज़्यादा हाई डिमांड है। तो ये स्टॉक को आप डेफिनेटली अपनी वॉच लिस्ट में रखिए, क्योंकि यहाँ पे इसके बिजनेस की growth potential ये काफ़ी ज़्यादा हाई लग रही है और ये स्टॉक long term में एक बहुत बढ़िया मल्टी बैगर बन सकता है।
आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपने yash tv को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलिए, क्योंकि स्टॉक मार्केट से रिलेटेड मैं बहुत सारी आइडियाज़ यहाँ पर फ्री में देते रहता हूँ।